Hello friends, welcome to Divya's kitchen. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं कुछ मीठा जो बहुत गर्मा गर्म और बहुत टेस्टी होगा। हर पार्टी की शान होता है ये, और वो है moong dal halwa. आज इसे हम अपनी किचन में बनाएंगे बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल में। तो चलिए शुरू करते हैं moong dal halwa. बट उससे पहले please subscribe my channel and press the bell icon. So let's cook. Dal halwa के लिए यहाँ पर मैंने एक कप मूंग की दाल ली है, जिसे मैंने एक घंटे के लिए गर्म पानी में सोक कर दिया था ताकि वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब इसकी मैंने प्योरे बना ली है। अब पानी बिल्कुल निकाल दीजिए और ज़रूरत हो तो थोड़ा-थोड़ा करके एक या दो स्पून पानी के डालिए और इस तरह से एक पेस्ट बना लीजिए। अब एक फ्राइंग पैन में मैंने लिया है घी। moong dal halwa में घी थोड़ा ज़्यादा पड़ता है, तो जब घी मेल्ट हो जाए तो इसमें डालिए एक टेबलस्पून सूजी और एक टेबलस्पून बेसन। इन दोनों का एक अच्छा एक कॉम्बिनेशन आएगा halwa में। सूजी हमारे halwa को पैन से स्टिकी नहीं होने देगी, अदरवाइज अगर आप इसके बिना बनाते होंगे तो वो halwa आपके बॉटम पे स्टिक हो जाता है। सूजी ऐसा बिल्कुल नहीं होने देगी और एक क्रंचीनेस आएगी, एक क्रिस्पीनेस आ जाएगी हलवे में। जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाए, ये देखिए अच्छे से रोस्ट हो गए हैं ये दोनों चीज़ें। अब इसमें हम दाल की प्योरे डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से प्योरे हमने कर ली है। अगर थोड़े बहुत क्रंचेस रह भी जाते हैं दाल के तो don't worry, वो भी बहुत अच्छा एक टेक्सचर देते हैं moong dal halwa को, क्योंकि दाल कुक होते होते वो अच्छे से पक जाएगी। ये देखिए कितना अच्छा, हम इसे लगातार कंटिन्यूसली हम इसको स्टर करते रहेंगे। अब एक तरफ मैं ले रही हूँ एक कप पानी, अभी हमने इसकी चाशनी प्रिपेयर करनी है, और एक कप चीनी। इसकी अच्छे से हम चाशनी बनाएंगे। और ये मैंने थोड़े सैफरन के स्ट्रिंग्स लिए हैं जिसे मैंने एक दूध में सोक करके रखा हुआ था। ये halwa को बहुत अच्छा एक कलर दे देंगे। अब ये चाशनी हमने कुक करनी है, कोई तार वाली चाशनी नहीं चाहिए। देखिए दूसरी तरफ हम कंटिन्यूसली स्टर कर रहे थे halwa को, ये इस तरह से क्रम्बल होने लग जाएगा। आप देखेंगे तो ये it means जो हमारे सब दाल है, बेसन है, वो रोस्ट हो चुके हैं। देखिए इसमें कुछ पानी नहीं है, कुछ घी बिल्कुल सोक हो चुका है। यहाँ पे घी बिल्कुल हमने नॉर्मल लिया है, ज़्यादा भी हो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चाशनी भी ऑलमोस्ट कुक हो रही है। अभी थोड़े से क्रिस्टल्स हैं शुगर के, it will take little bit time, बस हमने शुगर मिक्स करनी है। और इधर हमने कंटिन्यूसली अपना halwa पकाते रहना है।
और एक अच्छे टेक्सचर के लिए आप इसमें डालिए हाफ कप दूध। ये बॉयल करा हुआ दूध है, कच्चा दूध नहीं लेंगे हम, बॉयल मिल्क लेंगे। इससे हमें खोए की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी halwa में। अदरवाइज halwa में खोए की बहुत ज़्यादा फील होता है ना कि खोए के बिना halwa कैसे बनेगा। आप दूध डालिए तो ज़रूरत नहीं है। दूध सारा एब्जॉर्ब हो चुका है। अब इसमें हम अपनी चाशनी ऐड कर देते हैं। कोई एक तार वाली चाशनी ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ हमने शुगर को मिक्स करा है पानी में और अब इसमें ऐड कर दिया है। अब हमने दाल और इस चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। और पूरी जो एक्टिविटी है, अब पूरा जो halwa बनाएंगे हम वो लो टू मीडियम फ्लेम पर ही बनाएं, क्योंकि दाल जब हल्की हल्की गैस पर कुक होती है तो उसका बहुत अच्छा एक फ्लेवर आता है और दाल पकने में थोड़ा टाइम लेती है, इसलिए आप इसे लो टू मीडियम में ही बनाएं। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब इस स्टेज के बाद इसको ना कंटिन्यूसली आपको हिलाते रहना है। आप बीच में ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दीजिए, एक बड़ा अच्छा एक फ्लेवर उनमें भी ऐड हो जाएगा। मैंने ड्राई फ्रूट्स को कोई ड्राई रोस्ट या फ्राई नहीं करा है, बस इसी तरह से चॉपर में मैंने चॉप कर लिया था। आप होल भी डाल सकते हैं, पाउडर करके भी डाल दीजिए, जैसे आपके पसंद करते हो। अब कंटिन्यूसली आपको इसको स्टर करते रहना है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, कितना यम्मी और टेम्पटिंग है। मोस्टली ये किसी ना किसी फंक्शन में ही हम लोग खाते हैं जब भी विंटर सीजन में कोई होता है, लेकिन अब आप इसे अपने घर में बनाइए। ये देखिए जैसे जैसे कुक होता जाता है इस तरह से ये इसके क्रिस्पीनेस आती जाती है। ये इसी तरह का halwa होता है। अब बस जहाँ पे ये घी सेपरेट हो जाए, halwa तैयार हो गया हमारा। ये देखिए कितना खिला खिला halwa है। अब आप सर्व कीजिए इसे, गर्मा गर्म खाइए, बहुत टेस्टी है, खोए की कोई ज़रूरत नहीं है। ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश कीजिए और बनाइए घर में, खाइए, खिलाइए, एंजॉय कीजिए इस विंटर सीजन को। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो सिर्फ विंटर सीजन में ही मज़ा आता है, moong dal halwa उनमें से एक है। आप ज़रूर बनाइएगा, अपनी फैमिली में एंजॉय कीजिए और मुझे बताइएगा कि आपको और आपकी फैमिली को कैसा लगा। Thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.